विश्यु का सबसे उंचा मंदिर भारत के कल्चर और धार्मेक विरासत को भारत और दुनिया के बच्चे-बच्चे को समझाने के लिए भारत में एक या दो नई बलकि कई बड़े कृष्ण मंदिरों का निर्मान किया जा रहा है करीब 2100 करोड रुपे की लागत से बन रहा है इन मंदिरों की खूबियां ऐसी होंगी जिनने देख सारी दुनिया ही दंग रह जाएगी तो चलिए फ्रेंड्स जानते हैं कि भारत कैसे इन मंदिरों के जरिये भी दुनिया में च्छा जाने वाला है इन में से पहला है व्रंदावन में बन रहा दुनिया का सबसे उंचा मंदिर जिसे बनाने में लगबग 800 करोड रुपे का खर्चाएगा ये मंदिर 700 फीट उंचा होगा और पैसा ठेकड में फैला होगा इसमें 70 मंजला मंदिर बनेगा इस मंदिर को एक amusement park की तरह डवलप किया जा रहा है यानि इसमें light show के जरिया भगवान कृष्ण की लीलाओं को महसूस कर सकेंगे जैसे किसी amusement park में जूले होते हैं ठीक वैसे ही यहाँ अगासूर बकासूर पूतना जैसे राक्षसों के वद से जुड़ी activity होंगी मंदिर का मुख्य हॉल इतना बड़ा होगा कि उसमें एक बार में 5000 लोग आसानी से भगवान के दर्शन कर पाएंगे साथ ही इसमें भागवत गीता एक्सपो भी होगा इसमें भागवत की प्रमुग गटनाओं को दिखाया जाएगा मंदिर में यमुना क्रीक भी होगा इसमें लोग परिवार के साथ यमुना नौका विहार का आनंद ले सकेंगे कैपसियूल एलिवेटर यहां का खास आकरशन होगा इसमें बैटकर लोग काफी उचाई तक ऊपर जाएंगे और ब्रमान्ड के विबिन पहलूओं को जान सकेंगे इसी तरह बैंगुलोरू के वैकुंट हिल पर श्रीकृष्ण लीला थीम पार्क बनाया जा रहा है जिसे बनाने का खर्च लगबख 750 करोड रुपे आएगा अब बात करते हैं कि यहां दुनिया को हैरान करने के लिए क्या-क्या खास होगा यह थीम पार्क घने जंगल और व्रंदावन का पूरा एहसास देगा भगवान श्रीकृष्ण ने अपने जीवन में जितने राक्षसों का वद किया है उन सभी घटनाओं का चित्रण इस थीम पार्क में होगा इसके साथ ही वैकूंट एक्स्पीरियंस वाला एक सेक्शन भी होगा इसके दर्शन करने के लिए जब भी आप अपने परिवार के साथ जाएंगे तो आपको एक पौरानेक विमान जैसा दिखने वाले विमान में बिठा कर उडाते हुए धाम तक ले जाया जाएगा इसकी बनावट वैसी ही होगी जैसी पौरानों में वैकूंट के लिए लिखी है आप खुद वैकूंट में भगवान के वास को महसूस कर पाएंगे मंदिर में 5,000 कारों की पार्किंग की विवस्ता भी होगी मंदिर के परिसर में एक हैली पैट भी बनाया जाएगा इन विशाल मंदिरों की निर्माण की खबर ने ना केवल दुनिया का ध्यान भारत की और खींचा है बलकि इनके पूरा होने के बाद भारत की धार्मिक और सांस्कृतिक विरासत वे प्राची नितिहास देखने के लिए परियाटकों की लंबी-लंबी लाइने भी लग जाएंगी सो फ्रेंड्स इंडिया में एक के बाद एक कितने सारे बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं और दुनिया के ले एक मिसाल बन रहा है